स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। बात करेंगे आज के राशिफल की। आज 29 July 2023 है और दिन है शनिवार। तो शनिवार का दिन मेष राशि वृषभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, करेंगे चर्चा। बात करते हैं पंचांग की। सावन मास चल रहा है और सावन मास की एकादशी तिथि रहेगी आज एक बज के पाँच मिनट तक। तो आज एकादशी तिथि के दिन चावल का सेवन करने से हमको बचना चाहिए। ज्येष्ठा नक्षत्र चल रहा है जो कि बुध का है, तो बुध के नक्षत्र में चलते हुए चंद्रमा क्या परिणाम देंगे इसकी भी चर्चा करेंगे और क्या उपाय करें कि ज्येष्ठा नक्षत्र और बुध का हमको कोई दोष न लगे। चंद्रमा वृश्चिक राशि में चलेंगे पूरे दिन और आज की यात्रा की शुभ दिशा वेस्ट है और दिशा शूल लगा हुआ है ईस्ट के अंदर। तो अगर आपको ईस्ट की यात्रा करनी है तो कुछ कदम वेस्ट में जाके आप यात्रा कर सकते हैं। उड़द खा के भी अपनी यात्रा शुरू कर सकते हैं। आज बात करते हैं हम मेष राशि की। आज मेष राशि वालों का दिन एट्थ भाव में इनके चंद्रमा चल रहा है, तो थोड़ी सी परेशानी आज इनको होएगी। यात्राओं से भरा आज का दिन रह सकता है। आज आप अपने पार्टनर के साथ या किसी अन्य व्यक्ति के साथ यात्रा आज अवश्य ही करेंगे और यात्रा करते समय आपको ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आठवें घर का जब भी चंद्रमा हो तो यात्रा में हमको किसी भी तरह के रिस्क की कार्य नहीं करना चाहिए। अपने ज़रूरी सामानों को संभाल के रखें और पानी की जगह से दूर रहें। एट्थ का चंद्रमा आकस्मिक रूप से मेष राशि वालों को धन लाभ भी कराएगा। शेयर सट्टा लॉटरी में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, पूर्व में किया हुआ है तो आपको, वैसे तो आज सैटरडे है तो छुट्टी है शेयर बाजार की, परंतु फिर भी आपको पूर्व में किए गए इन्वेस्टमेंट से अचानक से लाभ की प्राप्ति होएगी। सुखों में आपके वृद्धि का एहसास आपको होएगा कि आपके पास जो भी चीज़ें हैं उसमें आपको सुखी और शांति आपको महसूस होएगी। जो भी लोग खेल और खिलाड़ी हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा है। उनको आज कुछ प्रोत्साहन मिल सकता है, कुछ पदक मिलने की संभावना है। एकादशी तिथि है। एकादशी तिथि ये सावन मास के अधिक मास की है, तो इसका बड़ा ही महत्व है। इस दिन व्रत भी करना चाहिए। इस दिन किए गए व्रत से भगवान विष्णु की कृपा दृष्टि हमारे ऊपर पड़ती है। मेष राशि वाले आज पूर्व की बातों को लेकर चिंतित रहेंगे और इसके कारण वो ज़्यादा सोच विचार में लगे रह सकते हैं और उसके कारण इनके समस्याएं दिमाग में चलती रहेगी। परंतु आज आप ये एक चीज़ ध्यान रखिए सभी मेष राशि वाले कि जो भी आपके मन में समस्याएं हैं, पूर्व की समस्याएं, अभी की समस्याएं, जिन जो भी चीज़ें आपको असंतुष्टि दे रही है, उनका आज कोई भी हल नहीं निकलेगा। आप सभी चिंताओं को छोड़ के परिजनों के संग तनाव मुक्त रहें, किसी भी तरह की बहस ना करें, परिजनों के संग मूवी देखें या अच्छा टाइम स्पेंड करें। आपके लिए यही आज का उपाय है। समस्याएं कुछ भी हो उनका आज आप हल नहीं निकाल पाएंगे, तो जो चल रहा है उसको चलने दें। किसी भी प्रकार की चिंता अपने मन में न रखें, नहीं अशांत रहे।
चंद्रमा जब भी एट्थ भाव में आता है तो यात्रा करने से हमको बचना चाहिए और एट्थ का चंद्रमा हमेशा मन में अशांति पैदा करता है, मन आपका बेचैन रह सकता है। हालांकि जो एजुकेशन से रिलेटेड है, टीचर्स हैं, प्रोफेसर हैं, उन लोगों को या प्रशासन में है, उन लोगों के लिए दिन आज का अच्छा है, उन लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होएगी। उनके लिए आज आप देखेंगे कि उनका वर्क प्लेस पे मान सम्मान बढ़ेगा। बाकी जो लोग टूर का काम करते हैं, ट्रैवलिंग का करते हैं, शिपिंग का करते हैं, उनके लिए आज का दिन श्रेष्ठ नहीं है, क्योंकि यात्रा से रिलेटेड जितने भी लोगों का घूमने फिरने से रिलेटेड काम कारोबार है वो आज प्रभावित होएगा और वो आज वांछित परिणाम, वांछित लाभ आपको देके नहीं जाएगा। जो भी हृदय रोगी हैं उनको आज अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। स्वास्थ्य में हृदय रोगियों को परेशानी आ सकती है। साथ ही जो लोग पहले से ही पेट से संबंधित प्रॉब्लम से है तो उनके पेट से संबंधित प्रॉब्लम बढ़ी हुई रह सकती है, जोड़ों में आपके दर्द रह सकता है। शत्रुओं से आप बच के चले, किसी भी तरह का झंझट मोल न लें। पराक्रमी आप पूरे दिन रहेंगे, परंतु फिर भी दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सी तकरार रह सकती है। या तो दाम्पत्य जीवन में आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब हो या आपका स्वास्थ्य खराब हो या छोटे मोटे मतभेद आपके रह सकते हैं, क्योंकि आज आपको असंतुष्टि का एहसास हो रहा है, इसके कारण थोड़े से मतभेद रह सकते हैं। महिलाओं से भी आज आप बच के चलें। यात्रा करते समय सोच विचार के करें। यात्रा करते समय राहु काल का ध्यान रखें। आज का राहु काल नौ बजे से स्टार्ट होकर टेन थर्टी तक है। कोई भी नया कार्य शुरू करना चाहते हैं तो शुभ समय बारह बजे से लेके बारह पचास तक है, इस समय कर सकते हैं। दूसरा शुभ समय सुबह सुबह है, छः बजे स्टार्ट होके सेवन थर्टी तक है। आज भद्रा भी रहेगी तो आप कोई भी नया कार्य वृश्चिक मेष राशि वालों के लिए ठीक नहीं है, क्योंकि वृश्चिक का चंद्रमा अचानक लाभ की तो प्राप्ति दिलाएगा, परंतु वैसे नए कार्य शुरू करने के लिए दिन श्रेष्ठ नहीं है। किसी भी तरह का अगर आपने पूर्व में इन्वेस्टमेंट किया है तो आपको फ़ायदा होगा, किसी भी तरह का नया इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो थोड़ा सा रुक जाए। अब बात करते हैं क्या उपाय करें मेष राशि वाले कि उनका दिन बहुत ही बेहतर तरीके से बीत जाए। आज शनिवार है और शनिवार को मेष राशि वालों को अवश्य ही करनी चाहिए हनुमान की आराधना। हनुमान जी का दिन वैसे भी शनिवार और मंगलवार का होता है, तो भगवान शिव के मंदिर में जाएं और वहां पे भगवान शिव को जल और काले तिल मिश्रित करके चढ़ाएं। साथ ही वहीं बैठ के हनुमान चालीसा के पाठ करें। यह आपका उपाय है। इस उपाय को करके आप जीवन में श्रेष्ठता प्राप्त करेंगे, शुभता प्राप्त करेंगे।
अब बात करते हैं वृषभ राशि वालों की कि वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा व्यतीत होएगा।
अवश्य करें। आज गुलाबी रंग आप धारण कर सकते हैं और एक नंबर आपके लिए शुभ है।
वृषभ राशि सुख प्रधान राशि है और इस राशि के जातक ज़्यादातर अच्छे स्वभाव के, हंसमुख और सुंदर होते हैं।
तो ये था मेष राशि वालों का दैनिक राशिफल। वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब।
इनके आज चंद्रमा चल रहा है सातवें घर में। सातवां घर होता है हमारे दाम्पत्य जीवन का, जीवन साथी का, हमारे लिक्विड कैश का और हमारे डेली इनकम का, साथ ही हमारे व्यापार, पार्टनरशिप के व्यापार और फैमिली बिजनेस का। इसमें चलते हुए चंद्रमा इन्हीं से संबंधित चीज़ों को आपको प्रभावित करेंगे।
बुध के नक्षत्र में चल रहे हैं चंद्रमा ज्येष्ठा नक्षत्र में। इस कारण से आज प्रातः उठते ही भगवान गणेश का ध्यान करें और शिव मंदिर में जाके भगवान गणेश को दुर्वा अवश्य ही अर्पित करें। वृषभ राशि वालों के लिए आज दिन बहुत ही खास रहने वाला है। व्यापार से संबंधित आपने कोई नई योजना बना रखी है तो उस योजना को आप आज लागू कर सकते हैं। व्यापार में आपको लाभ मिल रहा है। पार्टनरशिप का आपका व्यापार है, फैमिली बिजनेस है तो उसमें आपको लाभ की प्राप्ति होएगी। उसमें व्यापार में आपकी उन्नति होएगी और व्यापार में आपको लाभ भी मिलेगा। साथ ही साथ आप व्यापार में कुछ ना कुछ नया प्रयोग भी आप करना चाहेंगे, तो आप आज कोई नया प्रयोग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। किसी भी तरह का नया कार्य स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो उसके लिए राहु काल का ध्यान रखें। आज का राहु काल नौ बजे से स्टार्ट होकर टेन थर्टी तक है और शुभ समय सुबह छः से लेके साढ़े सात तक है। दूसरा शुभ समय आप जिसमें कार्य शुरू कर सकते हैं वो है बारह बजे से स्टार्ट होकर बारह चौपन तक। तो आज वृषभ राशि वालों में गजब का आकर्षण रहेगा और सभी लोग इनसे आकर्षित हुए बिना नहीं रहेंगे। विरोधी इनके सक्रिय रहेंगे, हालांकि विरोधी इनके ऊपर कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे, न इन पे भारी पड़ेंगे। विरोधियों के हार हार होएगी और आप विरोधियों से कोई घबराने की आपको ज़रूरत नहीं है। नौकरी में है, गवर्नमेंट जॉब है, प्राइवेट जॉब है, आपके अधिकारी आपके कार्यों की प्रशंसा करेगा और आपको प्रमोशन अगर अटका हुआ है तो प्रमोशन मिलने की भूमिका तैयार होएगी। भूमि भवन से संबंधित मामलों में रुकावट अभी आपके जारी रहेगी, वहाँ पे रुकावट चलती रहेगी, तो आप उस और ज़्यादा चिंतित न हो। भाई बहनों का आपको साथ मिल रहा है, साथ ही साथ भाई बहनों के परामर्श से आप कोई नया कार्य शुरू करना चाहते हैं तो शुरू करें। आज आप हर समस्या का समाधान कर अच्छे तरीके से निकालेंगे और बहुत ही कुशलता अपने हर कार्य में दिखाएंगे। कार्य क्षेत्र में है तो कार्य क्षेत्र हो चाहे व्यापार हो, हर जगह आपकी कार्य कुशलता देखने लायक रहेगी। दिन अच्छा बीतेगा, भाग्य का भी आपको साथ है और दिन पॉजिटिव है, यानी कि हर तरफ से आपको लाभ प्राप्त हो रहा है। माता से भी आपको लाभ प्राप्त हो रहा है और यात्रा में भी आपको लाभ प्राप्त हो रहा है। कोई बिजनेस ट्रिप है, व्यापार से संबंधित कोई यात्रा है तो वो यात्रा आप कर सकते हैं। आज की यात्रा की शुभ दिशा वेस्ट है और अशुभ दिशा ईस्ट है। तो ईस्ट की अगर आपको यात्रा करनी पड़ रही है तो उड़द खा के जाएं या कुछ कदम वेस्ट में जाके आप यात्रा कर सकते हैं। यात्रा में आपको लाभ की प्राप्ति होगी, तो आप यात्रा करें, यात्रा आपके लिए शुभ रहेगी। शत्रुओं से भी बच के चलें और अधिक पराक्रमी आज आप बनेंगे, बहुत मेहनत करेंगे, आपका संपर्क क्षेत्र भी बढ़ने वाला है। कुल मिला के अच्छा है। जो लोग इंजीनियर हैं, फूड ग्रेन से संबंधित कार्य हैं, सेना में, प्रशासन में, फैशन से हैं, उनके लिए बढ़िया दिन है आज का। सब कुछ बढ़िया चल रहा है, परंतु दाम्पत्य जीवन की बात करें तो वहाँ थोड़ी सी तकरार रह सकती है। बड़ी बड़ा रूप नहीं लेगी पर छोटी मोटी तकरार वृषभ राशि वालों के वैसे भी चलती रहती है थोड़ी बहुत, तो थोड़ी बहुत तकरार चलती रहेगी। जीवन साथी का सम्मान करें और जीवन साथी के माध्यम से आपके जीवन में उन्नति हो रही है और जीवन साथी काफ़ी सपोर्टिव है, तो सम्मान करें उनका।
महिलाओं से किसी भी प्रकार का जो परिवार की हैं या वर्क प्लेस के किसी भी प्रकार का तनाव न लें। अगर आप पुरुष हैं तो महिलाओं से पर्याप्त दूरी बना के चलें, झंझट बिल्कुल भी आप न करें। शाम को पाँच बजे के बाद समय आपका ज़्यादा श्रेष्ठ नहीं है। शाम को पाँच बजे के बाद आप थोड़ा सा संभल के चलें। अब करते हैं उपाय। क्या उपाय करें कि आज का दिन वैसे तो बढ़िया है, फिर भी क्या उपाय करें कि दिन आपका शिष्टता के साथ व्यतीत हो जाए। उपाय में सबसे बढ़िया उपाय यही है कि सावन मास चल रहा है, एकादशी तिथि आज बनी हुई है और इस एकादशी तिथि के अंदर आप एक चीज़ का परहेज करें कि आप चावल खाने से बचें। आज के दिन चावल हमको नहीं खाना चाहिए। साथ ही ज्येष्ठा नक्षत्र चल रहा है जो कि बुध का है, तो जब भी ज्येष्ठा नक्षत्र चलता है तो आज जो भी जितने भी बच्चे पैदा होंगे वो गंडमूल में होंगे और उनकी शांति सत्ताईस दिन के बाद होएगी। तो गंडमूल नक्षत्र में जब भी चंद्रमा आते हैं थोड़ा सा परेशान रहते हैं, इसीलिए भगवान शिव का अभिषेक अवश्य ही करें जिन्होंने अपने मस्तक पे चंद्रमा धारण कर रखा है। भगवान शिव को दूध और जल मिश्रित करके चढ़ाएं, साथ ही वहीं पे बैठ के भगवान शिव के मंत्रों का जाप एक सौ आठ बार करें। शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय नमः। इस तरह से जाप करने से आपके दिन, दिन अच्छा बीतेगा। अवश्य करें उपाय। तो ये था वृषभ राशि वालों का दैनिक राशिफल। राशिफल आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। आपके जीवन में शुभता, आयु, आरोग्य, ऐश्वर्य बना रहे, इसी शुभकामना के साथ नमस्कार।